तो चले स्वेट माडन की पुस्तक, सपलता की कुंजी, सच्चा मारक दर्शक, परसिद्ध विचारक, फ्रेंग क्रेंग का मत है की सरोतम गुरु वह है, जो आपको आत्म प्रिचे कराने में आपका पत्परदशन कर सके। आप सदेव अपने विकास के अफसर खोशते रहें, जब भी आपको अफसर मिले, सीखने की कोशिश करें, समय का लाव उठाएं, अपनी आत्मा को अपना योगिक शिक्षक मानें, उसी के निर्देशन पर कारी करें, अपनी राह बनाएं, इसी में आपका कल्यान है, निरंतर प्रगति करते रहना चाहिए, प्रियास के बिना आप सपनता के ध्वार तक नहीं जा सकते, किसी भी भाय, चिंता, लोग, आदिसी अपने कदमों को न रोके, अविरल अपने पत पर चलते रहें, नया से नया ज्यान प्राप्त करते रहना भी अपने आप में एक सपलता है, अपने आत्मा की शक्तियों को निरंतर विक्षित करते जाना भी सपलता को निकट लाना है, आत्म परिचय और आत्म ग्यान द्वारा ही आप अपने को पहचान सकते हैं, अपने को पहचानने का अर्थ है, अपने शक्तियों को समझना, जब आप अपने को समझ लेंगे, तो परतेक मार्ग आपके लिए सरल हो जाएगा आदिम यूग से लेकर आज तक कि मानव सब्गतर की कहानी हमें यही संदेश देती है कि अपनी उन्नति की मार्ग पर निरंतर बढ़े चलो याद रखिए मनिश की शक्ति असीम है उसकी कोई सिमा नहीं है अपने आपको पेचान कर ही हम विकास, आइस्वाजे और अनन्त पुचाय को छू सकते हैं केवल आपको अपना संकल्प धर्ट करना है और पूरे मन से निर्णे लना है आपके भितर अनन्त शक्ति है आपके अंतर करण में शक्ति का महासागर लारा है इस महासागर की शक्ति को परहचानी है कभी भी घबराने निराश होने की आपशक्ता नहीं है काम में रुकावट आए, बाधा पड़े, तब दि न घबराए, बराबर लगे रहें सपलता आपके पास आकर रहेगी आजमा कर तो देखिए, छोटे-छोटे तिन के जब तक बिक्रे रहते हैं तब तक उनमें किसी परकार की कोई शक्ति नहीं होती पर जब यही तिन की आपस में मिलकर एक मजबूत रसी का निर्मान करते हैं तो उनमें हाती को बाढ़ने की शमता आजाती है इसी परकार मन की तमाम दिक्री शक्तियों को एक साथ भांद लेने पर आप इस रस्य से अपने जीवन की परतेक आकांशा को साकार कर अपने पास बांध कर रख सकते हैं यही मुलमंत्र अपने को पहचानने का है किर्णे एक बिंदू पर एकटी होती हैं तो आग लगा देती हैं सारी समश्या कठी नई एक बिंदू पर एकत्रिप करने की है अपना रास्ता स्वयम बनाएं अपना जीवन खुद समारें किसी और के सहरें न चलें आप कुछ भी हो, आप कुछ भी चाहें आपको सब मिल सकता है वह शर्ते की आप से जो कुछ कहा गया है उस पर पूरी लगन और इमानदारी के साथ काम करें आपकी सब इच्छाएं पूरी होंगे इतिहास के पन्ने, आज के महापुरूस आपके आसपास का जिवन, सब कुछ इसका साक्षी है एक बार कमर तो कसी है? क्या नहीं मिल सकता? तो दोस्तों ये था स्वेट माडन की पुस्तक सपन्ता की कुंजी का सच्चा मार्ग दर्शक